हाई दवस्तों आज हम आपको बताएंगे 125 HP 960 NGF की मोटर की वाइंडिंग करते हुए देखिएगा आप और यह देखिए हमने पूरा इसको सफ़ाई कर दिया है और यह नीचे रिंग लगा रखिए और यह स्लोट पेपर डाले रहे हैं यह सेवन मील का पेपर है नोमेक्स कर दिया सेफटी के लिए इसमें हम मीडिकल टेप भी लगाते हैं ताकि यह को रास्ट में कोर की वज़ह से फटेगा नहीं किए यह देखिए मेडिकल टेप लगाते हम दोनों साइड से एक इंची मेडिकल टेप है यह और इस प्रकार इसमें पेपर डालते हैं और उसके ब पांच मील का पेपर है और यह थोड़ा हम स्लोट से बाहर रखते हैं इसको एक-एक इंची ताकि कोईल डालेंगे आप स्लोट में तो इसक्रेच नहीं आएंगे बिल्कुल भी चांस नहीं रहेगा और यह पीवीची इसलिए डालते हैं कि पेपर आराम से स्लिप हो जाएगा नोमेक्स में थोड़ा दिक्कत आती है और यह पीवीची है तो इसलिए आराम से वायर जले जाता है इसलिए हम इसको डालते हैं और डबल सेप्टी होती है नीचे सेवन मीलका हो गया ओपर पांच मीलका हो गया इस प्रकार से ही इसकी वाइंडिंग करते हम यह देख सकते ह आप यह दो लड़के इसकी वाइंडिंग कर रहें यह मोटर क्या है थोड़ा अर्जेंट थी और यह स्लिपरिंग मोटर है थोड़ी अर्जेंट होने की वज़े से हमने इसमें शिप्टों में काम किया है यह आगे आपको दिखाएंगे हम और इसमें बहुत्तर स्लोट है 72 और एक से ग्यारा पीच है 1 टू 11 यह देखे आप आगे दिखाएंगे हम आपको पीच और इसमें 7 वाइर पेडलल है और टन्स है 10 तो 10 इंटू 7 बराबर सित्तर टन्स हो गए इसमें सित्तर वाइर हो गए तो 10 तन्स 7 वाइर बराबर सित्तर तो यह इसमें हमने वाइर Neistrum डाला है साड़े 18 के चार 18 के 3 और इसमें connection होंगे वो भी लाश्ट में हम आपको दिखाएंगे 3 delta connection है और इसका set weight है 3 kilo 150 gram और इस प्रकार से हम folding paper बोलते हैं उसको folding डालते रहते हैं और winding करते रहते हैं यह देख सकते हैं आप यह winding start करी है और actual में क्या है कि stand लगा रखा था तो थोड़ा सा video थोड़ा clear नहीं है लेकिन अभी आपको आजे विल्कुल clear दिखेगा यह देख सकते हैं और guys आपको हमारा video पसंद आए तो like और share कीजिएगा और comments कीजिएगा आपको कोई भी जानकरी चीए तो हम आपको comments के द्वारा देंगे यह देख सकते हैं यह winding चल रही है अब यह जो beach का paper है यह हम इसको 5 इंची लंबा रखते हैं वो भी हम दिखाएंगे आपको यह भी Nomex है 7 mil का इसको beach का you बोलते हैं यह 7 mil है नomex paper है यह यह देखिए आप एक साइड ही वो folding होने की वज़े से देखो कोईल कैसे जाएगी यह easy चले जाएगी है देखो easy चले गए और PVC से क्या है कि sleep अच्छा होता वायर तो थोड़ा speed रहती है और safety भी हो जाती है इस प्रकार से हम winding करते हैं हमारा यही तरीका है यह देखिए U लगा रहे है इस प्रकार से यह winding चलती रहती है और ऐसे set डलते रहेंगे इसमें 18 set बनेंगे चार-चार के 18 set तो यह double layer winding है और आपको और आगे हम ब्लोग डालेंगे और यह ब्लोग हम थोड़ा सा लेट हो गयते तो हमारे यहाँ थोड़ा सा कोई case ऐसा हो गया था तो पांस दिन net बन था इसलिए हम ब्लोग नहीं डाल सके थे तो इस प्रकार से यह देखिए यह आगे एक लड़का set लाया है एक दिना स्लिव लाएंगे और स्लिव भी हम साथ के साथ डाल देते हैं और इसमें हमने एक मुह छोटा रखा है सेट में और एक मुह लंबा रखा है क्योंकि एक अंदर अंदर वाले सब जंपर लगेंगे वह भी हम आपको हमारे वीडियो में दिखाएंगे वह आपको क्लियर दिखेगा यह देख सकते हैं यह वाइनिंग चल रही है यह देखिए आप स्लिव डाल दिये अब इस वायर को यहां पर कोईल के साथ हम बान देंगे हम पूरा सेट एक साथ नहीं बानते हैं हम फर्ष्ट जो मू होता है उसको फर्ष्ट कोईल के साथ बानते हैं और लास्ट जो मू होता है वो लास्ट कोईल के साथ बानते हैं और हमारा बीच वाला पेपर अगर लंबा है न तो लंबा रखने का फाइदा यह है कि आपको से क्योंकि इसके पार उपर जो कोल आईगी वो अलग फेस की आईगी इसलिए हम उसको लंबा रखते हैं यह देख सकते हैं आप यह अभी वाइनिंग टार्ट हुई है उसके बाद आप इसकी स्पीड यह भी पिछ कोई ले चल रही है और जब दोनों साइट से कोई ड़ने लगेगी तब इसकी स्पीड सेट डालने की स्पीड थोड़ी ज़ादा जलदी डल जाते हैं और ज़ादा हो जाती है स्पीड यह देखिए अब स्लीव डाल दी है अब इसको अभी यह पिछ कोई है यह देखिए यह मुह हमने लंबा रखा है यह डारेक्ट बाहर आ जाएगा यह देखिए आप कितना लंबा रखा हमने एक टन्स एस्ट्रा रखते हैं ताकि जोइंट ना लगाना पड़े लीडो में यह देख सकते हैं आप जो अंदर वाले होते हैं उनको थोड़ा छोटा रखते हैं और बाहर वाले होते हैं उनको एक टन सम लंबा रखते हैं क्योंकि अंदर वालों के सब के जंपर लग जाएंगे और बाहर वाली सारी लीडे बाहर आ जाएगी यह एक बार वहां से पीच के लिए अब जो कोई डबल डले गी है उसके लिए सेट करने गए हैं यह देख सकते हैं यह मोटर ओरिजिनल वाइंडिंग थी और मेर को जहां तक नोलेज ए एंजी एप की मोटर है यह एंजी एप का मतलब यह गोर्मेंट की बहुत पुरानी फेक्ट्री थी जो बहुत सालों से बंद है यह मोटर बहुत अच्छी मोटर है क्वालिटी वाइज हर मामले में बहुत अच्छी मोटर है यह एंजी एप का मतलब है नैशनल इलेक्ट्रिक गोर्मेंट फेक्ट्री यह गौर्मेंट की एक फिक्टरी थी बहुत प्यारी फिक्टरी थी यह और इसकी मोटर भी बहुत प्यारी थी और यह अब यह ओरिजिनल वाइंडिंग है तो मेरे ख्याल से यह 35-40 साल बाद यह मोटर जली है तो वो प्लांट तो बंद हो गया और यह मोटर अब नहीं मिलती है और इंडिया में इंडिया में स्लिपरिंग मोटर बनती है और वर्ड स्लिपरिंग मोटर बनना बंद हो गई है खाली स्लिपरिंग मोटर इंडिया में बनती है बागी इंटरनेशनल ब्रांड जितना भी है सिमेंस है एबी भी है और भी जो भी ब्रांड है उन्होंने स्लिपरिंग मोटर बनाना बंद कर दिया है यह देखिए आपने पेपर फोल्डिंग जो डाला था देख सकते हैं अब आप यह देखिए इस प्रकार से स्पीड हो जाती है और वायर में डालने में आपको रिक्स भी खटम हो जाता है कोई डर नहीं और डबल सेफटी है अभी इसको हम वापस फोल्ड करेंगे तो जो फोल्ड हो जाएगा वो भी हम आपको आगे दिखाएंगे यह देखिए अभी यू डला है यह पीवी सी का साथ मिल का पेपर है सेवन मिल पीवी सी क्योंकि इसमें भी डबल आएगा अभी यह फोल्डिंग उपर से काटेंगे तो बाकी का जो होगा वो फोल्ड करके फिर व लंबा यह नुमेक्स है यह सेवन मिल का नुमेक्स है यह हम खाली सेट शेप चेक करने के लिए और आपको बताने के लिए पीछ देखिए आप यह देखो इसके पीछे भी हमने पेपर लगा रखा ताकि इसक्रेच नहीं आए क्योंकि फोल्डिंग वहां है नहीं यह देख कि आप पीछे इसके ग्यारा पीछे देख सकते हैं अब यह देखो अभी फोल्डिंग काटके और वेजे भी लगा दिये अब यह देखो अब यह नाइट आपको पता चल रहा होगा अब यह नाइट हो गई है तो दूसरी सिप्ट चली है मतलब यह देखिए यह हमने लगई है एक फाइबर की रिंग है उसके उपर ग्लास टेप किया ताकि पेपर का लेवल बराबर रहेगा अगर आप कोई डाउन करेंगे सेट को तो फटने का चांस नहीं रहेगा और मेडिकल भी लगा रहे हमने डबल सेप्टी करिए इसमें ऐसा कभी आपका स्लोड में इसा कोई गेप हो तो उस गेप को पूरा बराबर करिएगा नहीं तो पेपर फटने का चांस रहेगा यह देखिए आप किता लंबा यू है इसमें सेप्टर लगाने में आपको बिल्कुल भी परिशानी नहीं होगी और डबल सेप्टी होगी यह भी एक तरह सेप्टर का का काम करेगा और इसके उपर सेप्टर और आ जाएगा यह अभी सेकंड सिफ्ट चलू हो गई है यह देखिए आप यह फोल्डिंग लगा रहे है कि यह देखिए कितना लंबा पेपर है जो ज्यादा इस्ट्रा होगा उसकी कटिंग हो जाएगी पर यह भी एक तरह से हर कोई म में भी दिक्कत नहीं आई गया यह देखिए इस तरह से इसको यू को प्रेस किया इसको इस्टिल वेज बोलते हैं टी टूल भी बोलते हैं यह हम बनवाते हैं मार्केट में नहीं मिलता है हमारे पास हर साइज के हैं स्लोड के हिसाब से हर साइज के हैं देखिए फोल्डिं सब्सक्राइब और दो मु को अंद्र फोल्ड कर दिया और उसके बाद फाईवर की वेज लगाएंगे। यह देख सकते हैं आप यह देखिए अब यह फाईवर की वेज लगा रहे हैं। यह मार्केट में हर साइज की हर mm की मिलती है और ये रेडी में आपको ओडर करके आप मार्केट से ले सकते हैं या दिल्ली से कहीं से भी आपके पास अगर सुवीदा है तो आसे मंगा सकते हैं ये देखिए इस प्रकार से हम बाइनिंग करते हैं और आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स करिएगा ये देखिए अब नाइट में वर्क चल रहा है ये हमने हमारा उपर से वीडियो लिया था ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि हमारे या डबल शिप्ट में भी काम होता ह ये देखिए अब नाइट है डबल शिप्ट है तो मतलब दस बज़े तक काम करेंगे और कल ये मोटर हमारी कंप्लीट हो जाए वाइनिंग और कनेक्शन कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद हम वार्नेश जो भी हमारा प्रोसेस है वो हम नेक्स डे करेंगे और ये रोटर भी देख सकते हैं आप रोटर भी इसका पड़ा है और उसको पेले वाले वीडियो में हमने दिखा है था उसको स्लिप्रिंग कट लगाने के लिए रोटर लेथ पर ये देखिए आप ये टी टूल है ये देखिए पेपर फोल्ड कर दिया हमने अब ये पीच को इले हैड नहीं देगा है हम सेट पूरा एक साथ नहीं बानते हैं ये देखिए लास्ट सेट है और उसके बार ये पीच को इले डलेगी और कल दस बज़े तक काम किया था और अभी ये मेरे ख्याल से हां बारा बज़री अभी बारा बज़े ते और शाम तक ये मोटर कनेक्शन भी हो जाएंगे और ये इतना फास्ट वर्क है हमारा और कटिंग भी आपने देखा है हम मशीन से करते हैं मशीन से करते हैं तो भी छे गंटे में मोटर टेबुल पर आ जाती है ये अग्यान कुष और 아ाँ ये देखिए पूरी साथ के साथ भी हम साथ के साथ लगाते रहते हैं ताकि मोटर पल्टी करेंगे तो आपको डबल बार पल्टी करना पड़ता इसलिए जब हम क्रेन से मोटर को पल्टी करते हैं तो वेज पेले लगाते जाते हैं ताकि आपको डबल बार पल्टी नहां करना पड़े यह देख सकते हैं कि यह देखिए फोल्डिंग लगाने का यह फाइदा है आपके रिक्स विल्कुल खतम है कभी दिक्कत नहीं आएगी कभी कोई इसक्रेच नहीं लगेगा और डबल सेफ्टी हो गई यू के बाद ये पेपर भी अंदर फोल्ड हो गया तो मतलब सेवन और फाइब फाइब टेन मतलब सत्रा मील का पेपर हो गया है सेवन्टीन मील इसलिए उपर हम पीबी सी लगाते हैं उसके बाद वेज लगा देते हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो मोटर वैन्निंग करने में हमारा तरीका यही है यह देख सकते हैं या पीछ और डाल रहे हैं और आपको कोई भी परेशानी या कोई भी समस्या तो आप कमेंट्स में हमसे राय ले सकते हैं और आप कुछ अच्छा लगता है तो आप कमेंट्स करिए शेर करिए हमारा वीडियो यह देखिए अब दो कोले बाकी है और यह देखिए वो क्या लंच हो गया था तो यह मोटर पूरी